हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं 11.1 से question number three, find the breadth. यहाँ पे हमें ब्रेड्थ फाइंड करना है, Area Perimeter नहीं पूछा है, ब्रेड्थ पूछा है, ठीक है। ऑफ ए रेक्टेंगुलर प्लॉट, किसी रेक्टेंगुलर प्लॉट का, ये मान लो एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है, तो इसका जो ब्रेड्थ है ये चीज फाइंड करना है, कितना है नहीं पता है, ठीक है। Question mark of land if its area is 440 metre square, area पता है, ठीक है, कितना है 440 metre square, and the length 22 metre, और लेंथ पता है, लेंथ पता ये वाला साइड कितना है 22 मीटर, लेंथ पता है, Area पता है, ब्रेड्थ पता करना है, पता कर लेंगे हम लोग आसानी से। आल्सो फाइंड इट्स Perimeter, और Perimeter भी बताना है, यानी दो चीज पता करना है, ब्रेड्थ भी और Perimeter भी। Perimeter क्या होता है रेक्टेंगल का, अगर आपको याद हो तो Perimeter होता है टू एल प्लस बी, ये Perimeter फाइंड करने का फार्मूला होता है, ठीक है। तो Perimeter में हमें बी भी चाहिए और बी नहीं पता है, तो इसलिए पहले बी निकालेंगे, ठीक है। बी कैसे निकलेगा, जो दिया हुआ है Area उसी से निकलेगा, Area और लेंथ से। तो पहले आप ये बताइए कि Area ऑफ द रेक्टेंगल होता क्या है। Area ऑफ द रेक्टेंगल होता है एल इंटू बी, यही होता है ना। और Area ऑफ द रेक्टेंगल कितना दिया गया है, जैसे हम लोग क्वेश्चन नंबर टू किए थे ना, सेम वैसे ही होगा। Area ऑफ द रेक्टेंगल दिया गया है, Area 440 मीटर स्क्वायर, ये दिया गया है Area. और Area ऑफ द रेक्टेंगल का फॉर्मूला जो होता है वो हम इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है। क्या होता है, एल इंटू बी, और एल इंटू बी कितना दिया हुआ है ये, इसका मतलब Area ही तो हुआ, रेक्टेंगल का Area जो है उसकी जगह हम ये लिख सकते हैं ना, और ऐसा हमें लिखना पड़ेगा आमने सामने, जितना Area दिया रहेगा या जितना Perimeter दिया रहेगा उसको उसके फार्मूले के सामने हमें लिखना पड़ेगा, तभी हमें लेंथ या ब्रेड्थ कुछ पता चल पाएगा या साइड। तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ दिया हुआ है कितना, 440 मीटर स्क्वायर, और हमें लेंथ भी पता है ना, लेंथ कितना है 20 मीटर, तो एल की जगह हम क्या 22 लिख सकते हैं, 22 मीटर है, तो एल की जगह हम 22 लिख सकते हैं, और बी की जगह हम बी ही लिखेंगे क्योंकि हमें पता ही नहीं, वही तो पता करना है। इक्वल टू कितना है 440 मीटर स्क्वायर। अब आपके दिमाग में थोड़ा थोड़ा आ रहा होगा कि हमें बी पता करना है, तो इधर बी को ही छोड़ेंगे, 22 को उधर ले जाएंगे, तो 22 को इधर ले आओ, इधर ऑलरेडी क्या है 440 मीटर स्क्वायर, और ये 22 क्या है ये भी तो मीटर ही है ना, 22 मीटर है ना। तो मीटर से एक मीटर कट जाएगा, मीटर स्क्वायर का मतलब है कि यहाँ पर दो मीटर है, मीटर इंटू मीटर हो गया मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा, एक ही मीटर बचेगा। तो आंसर हमारा क्या आ गया, ब्रेड्थ जो है फोर, अभी ये भी तो कटेगा, 22 से 44 को काटेंगे बेटा तो 22 टू जो 44 दो बार गया और एक जीरो भी है, तो कितना हो जाएगा वो 20, 20 और एक मीटर बचा हुआ है तो मीटर। एक आंसर आ गया 20 मीटर, जो ब्रेड्थ पता करना था वो पता चल गया। अब पेरीमीटर भी आसानी से पता चल जाएगा। पेरीमीटर क्या होता है, टू और ब्रैकेट में एल प्लस बी और ब्रैकेट बंद, ये पेरीमीटर का फार्मूला होता है। तो टू की जगह बेटा टू ही लिखेंगे, एल की जगह हम लिखेंगे जितना एल है, कितना 22 मीटर, प्लस ब्रेड्थ की जगह हम ब्रेड्थ लिखेंगे जितना हमें मिला है 20 मीटर, ठीक है, सॉरी, तो ये हो गया टू। अब जो है इसके अंदर वालों को हम ऐड कर लेंगे, 22 और 20 ऐड होके कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा 42, 22 मीटर और 20 मीटर दोनों मिलाएंगे तो 42 मीटर हो जाएगा ये। यहाँ मीटर स्क्वायर मत कर देना, मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, ऐड ही हो रहा है। और जब ब्रैकेट हटाएंगे बेटा तो यहाँ पर सिंबल होता है मल्टीप्लाई का, ब्रैकेट के बाहर जो भी ब्रैकेट बाहर होगा उसका अंदर मल्टीप्लाई होगा ब्रैकेट खुलने के बाद। जब ब्रैकेट खुल गया तो हो जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा ये फोर्टी टू टू जा एट्टी फोर, एट्टी फोर मीटर, ये आ गया इसका पेरीमीटर। तो ब्रेड्थ वो हो गया, पेरीमीटर ये हो गया, वो पहला आंसर है, ये दूसरा आंसर है, दो आंसर इसमें आएगा, एक ब्रेड्थ एक पेरीमीटर, ठीक है। मिलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में, तब तक के लिए जय हिंद।